नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल multipleexpert में। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था, इस चैनल पर आपको हर क्षेत्र की जानकारी समय-समय से मिलती रहेगी। अग-, अगर अभी अब तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको समय-समय से मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो थोड़ा हटकर है, क्योंकि मैं डॉग से, पशुओं से संबंधित वीडियो ज़्यादा डाल रहा हूँ, लेकिन आज का जो टॉपिक है वो हमारा ये है कि बोतल पाम का पेड़ हमको किस तरह से लगाना है। मैं बोतल पाम के वे-, पेड़ के बारे में आपको जानकारी दूंगा। ये पेड़ बहुत ही देखने में खूबसूरत होता है, गंदगी नहीं होती है इसे लगाने से, और साफ़ सफाई वाला पेड़ इसको बोल सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें मैं आपको जानकारी देता हूँ किस टाइम लगाना चाहिए, इसमें क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए। इस पेड़ को वैसे तो आप घर में, बाहर किसी भी जगह आसानी से लगा सकते हैं, लेकिन आपको लगाने समय ये ध्यान रखना है कि जहाँ ऐसी जगह पर आपको ये पेड़ लगाना है जहाँ पर ज़्यादा धूप रहती हो, क्योंकि धूप में ये ज़्यादा अच्छी ग्रोथ करता है। छाँव में रहेगा तो इतनी अच्छी ग्रोथ इसकी नहीं हो पाती। दूसरी बात, ये आपको जब लगाना है तो ज़्यादा गहरा नहीं लगाना, क्योंकि इसकी जड़ें ज़्यादा गहराई ये ज़्यादा डीप तक नहीं जाती, ऊपर ही फैलती हैं, तो आपको ज़्यादा गहरा नहीं लगाना। अगर आप गर्मी के मौसम में इसको लगा रहे हैं तो जो आप अपना देसी वाला घर वाला खाद होता है उसे बिल्कुल ना डालें, क्योंकि एक तो गर्मी का, गर्मी से टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, फिर जो खाद का टेम्परेचर हो जाता है तो वो गर्म से आपका जो प्लांट है या पेड़ है वो मर भी सकता है। और अगर आप सर्दी के मौसम में लगा रहे हैं तो घर वाला देसी खाद आप उसमें डाल सकते हैं। और आपको एक सावधानी ये रखनी है कि जो इसकी पत्ती सूख जाती हैं तो सूखने के बाद उन पत्तियों को हटाना नहीं है, वो अपने आप ही हट के गिर जाएंगी, आपको नहीं हटाना है, क्योंकि अगर आप हटाएंगे तो उसमें भी हमारे जो प्लांट है उसकी सूखने के ज़्यादा चांस बन जाते हैं। बस थोड़ी ही सावधानी लगाते समय आपको बरतनी है और जो है ये अच्छा प्लांट तैयार हो जाता है। लगाने के बाद आपको ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि थोड़ी ही देखभाल में ये अच्छा प्लांट तैयार हो जाता है। देखने में तो ये शुरू से ही अच्छा लगता है, सुंदर खूबसूरत लगता है, लेकिन बड़े होने के बाद बहुत ही सुंदर और आकर्षण दिखने लगता है। और बड़े होने के बाद इसकी ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत भी नहीं होती है। इसकी बहुत सारी वैरायटी हैं, इनकी वैरायटी के बारे में मैं आने वाली अगली वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। और लास्ट में मैं एक बार फिर से आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे दोस्तों को राम राम।